स्वागत है आपका all India anganwadi news channel में। दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप सच्ची खबरें पाना चाहते हैं दोस्तों, आंगनबाड़ी की हो या अन्य कोई खबरें, तो दोस्तों यहां से चैनल को अपने सब्सक्राइब कर लें और अपनी नोटिफिकेशन बेल भी दोस्तों ऑन कर लें ताकि आपको हर अपडेट। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे साथ all India anganwadi news channel में। मैं sudhanshupatel और आज आप देखने जा रहे हैं आज की सच्ची खबरें। यहाँ पे आपको बता दूं कि 3 अप्रैल सुबह की जो खबरें हैं इसमें क्या कुछ आप लोगों के लिए अच्छा निकल के आ रहा है। यहाँ पे कांग्रेस का वो घोषणा पत्र आपको मैं दिखाने जा रहा हूं उत्तर प्रदेश में, जो प्रियंका गांधी के आने पर उन्होंने क्या रखा है। और दूसरी बात, वही भाजपा सरकार जिसने 2000 जो आपका जो 17 आया था तब आई थी पार्टी सत्ता में, तब वहां पे केशव प्रसाद मौर्य जी ने भी घोषणा पत्र में रखा था, लेकिन उन चीजों को अभी तक पूरा नहीं किया। कहे मुताबिक जो जैसा कि उनका कहना था कि हम नियमितीकरण करेंगे, और नियमितीकरण का वादा तो भाजपा सरकार ने नहीं किया था। दरअसल आपको बता दूं, सम्मानजनक मानदेय का किया था जो कि 18 या 10 हजार से कम नहीं होता है आज के जमाने में, लेकिन मिला क्या 1500 मात्र प्रोत्साहन। अब वही बात दोहराई जा रही है कांग्रेस सरकार के द्वारा। उनका कहना है कि हम न्यूनतम वेतन की तरह तर्ज पर देंगे राज्य सरकार की तरह। तो न्यूनतम वेतन यही कहता है कि 18,000 की तरफ और राज्य कर्मचारी वगैरह का अगर दर्जा देंगी तो बहुत अच्छा होगा। और बता दूं ये घोषणा पत्र में शामिल क्या किया गया वो भी बताएंगे। दूसरी बात आपको बता दूं, मानदेय को लेकर के बहुत ज्यादा लोग परेशान हैं, उस बात को लेकर के आज आप लोगों का समाधान हो जाएगा। दरअसल आपको बता दूं, आज जो तारीख 3 तारीख हो गई है, कल तक आपको यही समस्या देखनी पड़ जाएगी। कारण आपको मैं बताता हूं। और जो कल जो पैसा हमारे पास जो हमने वो दिखाई थी फुटेज वगैरह, वो दरअसल केंद्र का पैसा नहीं था, ये पैसा बीएलओ का है और उसके बारे में मैंने बहुत ज़्यादा जांच पड़ताल की। और आगे हमारी सैमा बहन का मैसेज एक और कल लगा हुआ है, और क्योंकि आप लोगों की समस्याएं रुकने का नाम नहीं ले रही कि उधर से पैसा बताया जा रहा है, डाल दिया गया है निदेशालय से, लेकिन तो पैसा हम लोगों का पहुंचा क्यों नहीं है, ये बात बहुत ज़्यादा परेशान कर रही होगी आप लोगों को। दरअसल कोई भी बात कभी झूठी बताई ही नहीं जाती यहाँ पे। कभी कभी ये जरूर हो जाएगा कि आप लोगों से जो मिली जानकारी है वही हम तक गलत पहुंच जाएं। जैसे मैंने एक आंगनबाड़ी बहन से पूछा था कि 2017 का कटा हुआ मानदेय आ गया कि नहीं आया, तो उनका बहन का कहना था, उनको भी दरअसल किसी ने झूठी कह दिया मजाक में और ये अप्रैल फूल वगैरह बना दिया उनको, और उनके जरिए हम भी यहाँ पे बन गए। तो आपको मैं बता दूं, साइमा दीदी का क्या कहना है, उनका कहना है सुधांशु भाई आज भी बात की है, कल रिकॉर्डिंग भी डाली थी और मानदेय डल चुका है और बैंक में लेन देन नहीं हुआ है, शायद यही कारण है। बैंक में लेन देन क्यों नहीं हुआ, आइए आपको हम उसके बारे में जानकारी दे दें। क्योंकि हमारे सुनील भाई जी हैं, उनका भी जो राय थी वो भी उनकी राय बिल्कुल सही साबित हुई। दरअसल आपको बता दूं, जब मार्च का महीना ये क्लोजिंग पर होता है, अप्रैल शुरू होती है, नया सत्र जो शुरू होता है, तब बैंकों पर कार्य का बोझ बहुत ज्यादा हो जाता है। हर महीने यानी कि पूरे साल का जो रिकॉर्ड है, 12 महीनों का रिकॉर्ड, वो सब कुछ मेंटेन करके बैंकों को देना पड़ता है। और यही कारण है, ये देखिए मार्च जो क्लोजिंग पर 1 से 4 तक अधिकतर बैंक लेन देन नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते 1 से चार, 4 तारीख तक? कारण है कि वहां पे जो है कार्य का बोझ उनका बहुत ज्यादा होता है। और आपको बता दूं, यहाँ पे ये देख लीजिए, बैंकों को 31 मार्च तक पूरे जो साल का हिसाब किताब भी भेजना पड़ता है। ये सारी जानकारी भाई ने अपने माध्यम से हम तक पहुंचाई है और उनका कहना अगर बैंक अधिकारी चाहे तो ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, सिर्फ ऑनलाइन पर रोक लगाते हैं। यानी कि जो आपका पैसा तो ऑनलाइन पेमेंट ही डाला जाता है। दरअसल आपको बता दूं क्योंकि वहां पे निदेशालय से सीधा आपके खाते में आता है और बैंक जो बाकी जो बैंक अधिकारी की क्या हालत है सभी जानते हैं और पैसा किसी भी तरह आता हो, क्योंकि आपको बता दूं ये चीजें हैं। मैंने और बहुत सी जगह की जो जागरूक सुपरवाइजर बहनें हैं उनका क्या कहना है, वो तो अपनी लिस्ट तैयार कर रही हैं, जितनी भी बहनें उनके ब्लॉक में जिनका मानदेय नहीं आया वो लिस्ट को ले जाकर के वो अपने जिले में जो बाबू लोग होंगे और जिला पर तो उनको दे देंगे, वो जाकर के निदेशालय में या निदेशालय से वहां से भेजा गया नहीं वो सारी जानकारी लेकर के रिकॉर्ड पता कर लेंगे। तो ये उनकी सोच है, वो अपने हिसाब से प्रयास कर रही है अपनी बहनों के लिए, वो भी सराहनीय है। दूसरी बात मैं कहना चाहूंगा, बाकी ये जो लेन देन का कार्य है बताया जा रहा है एक से चार तारीख तक काम का बोझ ज्यादा है बैंकों पर, इस वजह से निदेशालय से तो पैसा साइमा बहन का कहना है, मैंने आपको अभी दिखाया, ये भेज दिया गया है और वहां से उन, उन्होंने यही फोन करके जानकारी दी। ये देखिए सुधांशु भाई आज भी जो है बात की है, कल रिकॉर्डिंग भी डाली थी, मानदेय डल चुका है, वहां से मानदेय भेज दिया गया है, तो ये एक बात है। लेकिन वो जो 2017 का जो कटा मानदेय है दरअसल वो एक झूठ निकला और जुमला निकला, क्योंकि हमारी जो बहन जिन्होंने हम तक जानकारी भेजी थी उनको भी किसी ने जो अप्रैल फूल बनाया और वहां पे ऐसा कुछ नहीं दिखा। अलग अलग जिलों के जिलाधिकारी एक दिन में सबकी पेमेंट नहीं कर सकते, जिला स्तर से होता है, इसीलिए यही वजह थी कि लोग बहुत परेशान हैं। दरअसल आपको बता दूं पेमेंट वगैरह और जो बीएलओ का कार्य, दरअसल आपको बता, जो लोग जो बहनें बीएलओ का कार्य कर रही हैं, आंगनबाड़ी बहनें ध्यान से सुन लें, आपका पैसा जो है पैंतालीस सौ रुपये, जो पुरानी बीएलओ है उनका पैंतालीस सौ रुपये आएगा और जो नई बीएलओ बनी है उनका पैंतीस सौ रुपये के हिसाब से आएगा। और ये पैसे भेजे जा रहे हैं लगभग पंद्रह दिन से भेजे जा रहे हैं, आप समझ रहे हैं चीज़ों को। तो पंद्रह दिन से बीएलओ के पैसे किसी न किसी खाते में अगर चार पैंतालीस सौ आए हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ बीएलओ के हैं, आपका मानदेय नहीं है। और इन चीज़ों पर भी आप लोग गौर कर लेना तो ज़्यादा अच्छा होगा, शायद आपकी समस्याएं कम हो। और ये देखिए एक मैसेज लगा है कि तीन महीने का मानदेय बारह हजार जो काटा गया, नो पे, जो नो वर्क नो पे की तरह। और कोई बीजेपी नेता बता सकता है कि अगर हमारे पूर्वज अंग्रेजों से लड़ाई ना लड़ी गई होती तो आज हम लोग गुलाम होते। दोस्तों हकीकत यही है। तो बहनों ने अपने लिए जो है अपनी आवाज उठाने के लिए और लड़ाई लड़ी थी 2017 में, लेकिन वो लड़ाई कहीं ना कहीं अधूरी रह गई। कुछ का साथ रहा ऐसा जो सरकार से मिली भगत थी, उन पर बहनों पर तमाम अत्याचार किए गए। ये बातें बहुत जानता हर कोई है दरअसल, और ये आवाज़ दबी की दबी है क्योंकि इसमें जो शामिल हैं लोग वो नीचे से ऊपर के स्तर तक हैं और ये समस्या बहुत बड़ी है। 2017 का जो कटा हुआ मानदेय है और इसको शायद संगठन भी समझते हैं, इसीलिए संगठन ज़्यादा आवाज़ नहीं लगाता है। वो दरअसल अनुपमा जायसवाल जी से सिर्फ और सिर्फ गीतांजलि मौर्य ने आवाज़ लगाई और दूसरी तरफ माया बहन जो हैं गिरीश कुमार पांडे जी के संगठन से, उन्होंने आवाज़ लगाई अपने वहां के विधायक को लेकर के मुख्यमंत्री जी से। तो अगर योगी आदित्यनाथ जी बात अगर इस बात को सुनते हैं, 2017 का जो कटा था बहनों का मानदेय उसको वापस करते हैं, तो एक बार ये लगेगा कि जो 2017 में भाजपा सरकार ने उन पर लाठियां चलाई थी, दरअसल उस वो सरकार की गलती थी, प्रशासन की गलती थी और उन्होंने इन चीज़ों को देखते हुए बहनों का, क्योंकि संघर्ष किया है बहनों ने, आपने उनके संघर्ष को रोका है और मानदेय भी उनका रोका है, तो दोनों तरफ से अत्याचार हुए हैं, तो उनको वापस मिलना चाहिए। रही बात मानदेय कटने की, तो उसमें बहुत ज़्यादा साजिशें थी, बहनों को जानबूझ करके फंसाया गया, ये सब कुछ था। हर बात आप तक शेयर नहीं की जा सकती, लेकिन उम्मीद यही करते हूँ कि सरकार को सोचना चाहिए और ये वापस देना चाहिए। दूसरी बात आपको बता दूं, संगठन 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 का खेल बहुत ज़्यादा चल रहा है। कल क्या हुआ, कल आपकी मिथिलेश सिंह बहन है हमारी फैजाबाद से, तो गिरीश कुमार पांडे जी के संगठन से, क्योंकि हमारे लिए सभी संगठन प्यारे हैं। क्यों? क्योंकि मैं चाहता हूं वो सब एक रह कर के चलें और उनमें एकता बनी रहे। दूसरी बात, संगठन क्या करते हैं आइए आपको हम बताते हैं। जो मेहनत से लगन से संगठन को सींच करके बड़ा करता है और आने वाले समय में इस, इस समय हालत क्या है, दरअसल जो गिरीश कुमार पांडे जी हैं उनको तो आप देखते हैं उनकी हालत क्या हो चुकी है, वो ना बोल सकते हैं ढंग से, ना वो सोच सकते हैं ढंग से। तो आज के समय में उनका यही फायदा उठाया जा रहा है बीमारी को लेकर के, और जिस बात को लेकर के अब प्रदेश अध्यक्ष बनने की होड़ बहुत ज़्यादा लग गई है। लोग एक दूसरों को नीचा दिखा रहे हैं, संगठन के जो छोटी छोटी बहनें उनको तोड़ा मरोड़ा जा रहा है, कहीं किसी को जोड़ा जा रहा है। कल मिथिलेश सिंह बहन को इस्तीफा दे दिया गया कि आप संगठन में नहीं रहेंगी। ये बता तमाम चीज़ें हैं, लोग बहुत परेशान हो रहे हैं संगठनों में। तो यही एक संदेश जाता है कि ये सब बंद हो। जो गिरीश कुमार पांडे जी अगर सही में माया सिंह बहन को दिया है, कार्यभार सौंपा है, तो मेरे ख्याल से वो सही है। और दूसरी बात, संगठन पद लेने के लिए, प्रदेश अध्यक्ष बनने के लिए जो होड़ लगी हुई है वो होड़ आपकी रखी की रखी रह जाएगी, चाहे कोई भी हो। दरअसल आपको बता दूं, संगठन हो या कोई भी हो, पद को संभालना मेन काम होता है। अगर आप जिम्मेदारी नहीं संभाल पाएंगे तो फायदा ही क्या है। दूसरी बात, किस लिए संगठन का पद लोग चाहते हैं, हम आपको हम बताते हैं। दरअसल कोई कहता है कार गिफ्ट की जाएगी अगर ये प्रदेश अध्यक्ष बने, अगर ये वो बन गए, जिला अध्यक्ष बन गए, ये तमाम चीज़ें हमने ग्रुप में बहुत ज़्यादा पढ़ी, लेकिन हम इतना जरूर जानेंगे, इतना जरूर कहेंगे बहनों से, ये पैसा आता कहाँ से? ये पैसा सिर्फ और सिर्फ आंगनबाड़ियों से आता है, जो पैसे यहाँ से वहाँ दिए जाते हैं। क्यों संगठन वाले की क्या पड़ी थी इनके की जो आंगनबाड़ियों के लिए क्या अपने पास से पैसे खर्च करेंगे? ये पैसे सिर्फ आंगनबाड़ी के होते हैं जो धरनों के नाम पर वसूले जाते हैं, यही चंदा वसूली कही जाती है, जो धरनों के नाम पर वसूलते हैं और उसके बाद में वही पैसा आप मजे से संगठन चलाते हैं। यही चीजें हैं, इस वजह से संगठन पर संगठन खड़े होते जा रहे हैं और प्रदेश अध्यक्ष की होड़ बढ़ती जा रही है। जो बहनें सच्चाई की राह पर चल रही थी, संगठन को एक मजबूती प्रदान की थी, उनकी भी अब जो है नैया बीच में लटकी हुई है। और यहाँ पे एक मैसेज लगा था कल उषा वर्मा जी का 50 मिनट पहले, जो कल हमने वीडियो डाला था उस पर, सर चौबीस सौ रुपए आ गए हैं 5 बजे बाराबंकी से, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता छाया वर्मा है वो। अब मुझे नहीं भरोसा है कि आए हैं नहीं आए हैं, लेकिन वही बहन ही जान सकती हैं जो वहां से हैं बाराबंकी से। दरअसल चौबीस सौ रुपए आए, अब चौबीस सौ रुपए किस आधार पर आए हैं पता नहीं कैसे आए हैं, उनका कहना। और वो अगर बैंक की कॉपी भेजें तो पता चले कि कितना कितना कब आया है, तो किस हिसाब से जोड़ करके आया, क्योंकि उनको लग रहा होगा कि उनके अकाउंट में आए हैं और हो सकता है तमाम कार्य आंगनबाड़ी बहनें करती हैं तो पता नहीं किस चीज़ का पैसा हो सकता है। दूसरी बात मैं यही कहना चाहूँगा कि आपस में ना लड़े हमारे संगठन जितने भी हैं, और जो बहनों को हटाने के ये प्रयास किए गए हैं दरअसल वो सही नहीं है, और उनको लेकर के ये जो ज्ञापन आया है मिथिलेश सिंह बहन को, तो उसका भी लोग काफ़ी विरोध करते हैं, क्योंकि ऐसे संगठन टूट रहा है। और लोगों का कहना है अभी ये तो अभी बाबूलाल मौर्य जी को आपने देखा, उनके साथ संगठन से वो ईमानदार व्यक्ति थे, निकाल दिया गया। दूसरी बात मिथिलेश सिंह बहन इधर निकाली जा रही हैं। ऐसे हर कुछ चल रहा है, सब कुछ चलता जा रहा है। और कारण है कि हमारे गिरीश कुमार पांडे जी, वो दरअसल उनकी तबीयत खराब चल रही है, जिसके कारण लोग बता रहे हैं कि उनका फ़ायदा बहुत तेज़ी के साथ उठाया जा रहा है। तो ऐसा ना हो, और मैं यही कामना करता हूं कि संगठन मजबूती के साथ में खड़ा हो और शोषण वगैरह ये से काम बंद हो। अगर ये शोषण चलता रहा तो आने वाले समय में कभी ना कभी तो ये शोषण करने वाले पकड़े ही जाएंगे। खुद को आप कितना ही लंबा कानून से बचा करके रख लें, दरअसल ये वसूली जो होती है वो सरकार और प्रशासन से मिलकर के होती है। यही कारण कि ऐसे लोग ये आराम से घूमते रहते हैं, जो भी वसूलियां होती हैं, और बलि का बकरा कोई और बनता है। यहाँ पे ये लेटर था और दूसरा ये कार्यालय का आदेश जो आपको मैंने यहाँ पे दिखाया है, ये फीडिंग वगैरह को लेकर के है, 28 मार्च का 2019 का। ये बहुत दिन से हमारे पास है लेकिन समय नहीं मिल पाता, छूट जाता था। तो आज आप लोगों को बता दूं, सर्वे अच्छा कार्य करने वाले जो जनपद हैं सबसे अच्छे उनमें है आगरा, आजमगढ़, बाराबंकी, फर्रुखाबाद, गोरखपुर, कानपुर नगर, मऊ और प्रयागराज और उन्नाव जिला। ये जिले हैं जो सबसे अच्छा कार्य फीडिंग को लेकर के किए हैं। और मध्यम वर्ग में है अलीगढ़, अंबेडकर नगर, अमेठी, अमरोहा, औरैया, फैजाबाद, बागपत, बलरामपुर, चंदौली, देवरिया, फतेहपुर, गोंडा, हरदोई, जौनपुर, झांसी, कन्नौज, कौशाम्बी, कुशीनगर, ललितपुर, महाराजगंज, महोबा, मैनपुरी, मथुरा, प्रतापगढ़, रायबरेली, रामपुर, शामली और सिद्धार्थनगर। ऐसे ही कुछ जिले हैं जिनकी खराब स्थिति है, जिन्होंने एक प्रतिशत भी कार्य नहीं किया है। उसमें आते हैं बहराइच, बांदा, बरेली, बस्ती, भदोही, एटा, फिरोजाबाद, गाजीपुर, हापुड़, हाथरस, कानपुर देहात, कासगंज, खीरी और ये खीरी वगैरह, और लखनऊ, मेरठ, मिर्जापुर, मुरादाबाद, पीलीभीत, संभल, शाहजहांपुर, वाराणसी, औरैया, बलिया, चित्रकूट, हमीरपुर, जालौन, महोबा, मेरठ, संत कबीर नगर, श्रावस्ती, सीतापुर एवं सोनभद्र। ये तमाम जिले मैंने बहुत जल्दी जल्दी में आप लोगों को बताए। तो ये वीडियो आज का समय इतना ही लेंगे और मिलेंगे आपको दोपहर तक अगले वीडियो में अगली बड़ी खबरों के साथ में, जहां पे हमारे हर जो प्रदेश हैं वहां उनकी आवाज़ लगाई जाएगी। एक बहुत अच्छा सुनहरा वीडियो हम लेकर के आने वाले हैं, वो दरअसल सभी पार्टियों को लेकर के होगा। और यहाँ पे ये वीडियो समाप्त होता हुआ।